नमस्कार, स्वागत है आपका Sports Fact में। मैं हूं आपके साथ संध्या बिष्ट। आप सभी जानते हैं कि Zimbabwe सीरीज का भी दौरा होना है और वहां पर ओडीआई मैच भारत और Zimbabwe के बीच खेला जाना है, जहां पर एक बड़ा बदलाव कल देखने को मिला। हालांकि पहले जो टीम डिसाइड की हुई थी उसमें captain Shikhar Dhawan थे, लेकिन उसमें बदलाव किया गया, यानी कि kl Rahul की जब फिटनेस टेस्ट उनका किया गया तो उसके बाद वो अपनी फिटनेस टेस्ट में पास हो गए। अब kl Rahul हमें एशिया कप से पहले Zimbabwe सीरीज में कप्तानी करते हुए और साथ में खेलते हुए नजर आने वाले हैं। जी हाँ, जिस तरीके से वो काफी वक्त से पहले इंजर्ड थे, उनकी सर्जरी हुई थी जर्मनी में और उसके बाद kl Rahul प्रैक्टिस करते हैं, लेकिन उन्हें कोविड हो जाता है, जिसके बाद काफी लंबा वक्त उन्हें अपनी सेहत को देना पड़ता है। हर कोई ये उम्मीद कर रहा था कि kl Rahul क्या हमें सीधे एशिया कप में नजर आएंगे, लेकिन इस तरीके की बात जो निकलकर सामने आ रही थी उससे कहीं ना कहीं जब स्क्वाड का अनाउंस हुआ था तो वहां पर kl Rahul का नाम निकलकर सामने आया था, यानी कि kl Rahul उप कप्तान थे। लेकिन बड़ी बात यह है कि kl Rahul को अब Zimbabwe सीरीज में जो मैच खेला जाएगा वहां पर kl Rahul कप्तानी करते हुए नजर आएंगे। आप सभी जानते हैं पहले कप्तान Shikhar Dhawan थे और अब ऐसे में अगर फैंस के लिहाज से बात की जाए तो कई फैंस में kl Rahul को लेकर खुशी भी है, वहीं दूसरी तरफ अगर Shikhar Dhawan की बात की जाए तो Shikhar Dhawan को कप्तानी से हटाने पर फैंस का गुस्सा काफी ज्यादा फूट रहा है। वो सीधा ये कह रहे हैं कि इतने सीनियर खिलाड़ी और तजुर्बा खिलाड़ी को कैसे नजरअंदाज कर सकती है BCCI. हालांकि कई Twitter पर जैसे कि, अ, Shikhar Dhawan के लिए उनके जो फैंस हैं उनका आक्रोश लगातार बढ़ता जा रहा है, क्योंकि वो वहां पर Shikhar Dhawan को एज अ कप्तान देखना चाहते थे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और उन्हें vice-captain बनाया गया है, यानी कि उप कप्तान के तौर पर Shikhar Dhawan अपनी मैच को खेलेंगे। अब ऐसे में क्या कुछ वो कमेंट उनके फैंस द्वारा किए गए हैं उनके लिए, उनके सपोर्ट में, तो आपको बता दें कि साकेत कहते हैं कि you should respect the senior player like Shikhar Dhawan. Shikhar have bigger record than KL. You should not behave like this with Shikhar Dhawan as it was declared captain in against Zimbabwe squad. तो ये बात उन्होंने कही है। हालांकि कई ऐसे कमेंट भी हैं जहां पर Shikhar Dhawan को लेकर इस तरीके की बात निकलकर सामने आ रही है और कई लोगों ने तो ये भी कहा है कि kl Rahul को लेकर खुशी तो है, लेकिन Shikhar Dhawan की जगह पर उनको रखना ये सरासर गलत है, जहां पर BCCI को कोट किया गया है और लगातार जिस तरीके के उनके फैंस का जो आक्रोश है, गुस्सा है, वो BCCI पर फोड़ा जा रहा है। एक कमेंट तो इस तरीके से निकलकर सामने आया है कि Shikhar Dhawan हालांकि काफी लंबे वक्त के बाद वो मैदान में खेलते हुए नजर आएंगे। लेकिन इतना बड़ा रिस्क आखिर क्यों लिया जा रहा है, क्यों BCCI इस चीज को नजरअंदाज कर रही है और सीधा केएल को कप्तानी के तौर पर उता-, मैदान में उतार रही है? तो आपको क्या लगता है कि जिस तरीके से उनके फैंस में काफी ज्यादा नाखुशी देखने को मिल रही है Shikhar Dhawan के, क्योंकि kl Rahul की वापसी को लेकर हर किसी को इंतजार था कि kl Rahul कब हमें मैदान में खेलते हुए नजर आएंगे, लेकिन वाकई में जब अनाउंसमेंट हुआ, BCCI ने अपने ऑफिशियली, अ, हैंडल पर, Twitter हैंडल पर ये बात, ये खबर जारी कर दी थी कि वो, अ, अब स्क्वाड में, यानी कि, अ, Zimbabwe सीरीज की अगर बात की जाए तो वहां पर kl Rahul कप्तानी करते हुए नजर आएंगे। तो इसके बाद मानो कई फैंस में खुशी भी थी कि चलिए kl Rahul को पहले मौका दिया जा रहा है, उनकी परफॉर्मेंस को बेहतर किया जा सके, क्योंकि लंबा टाइम हो जाता है, ऐसे में अपनी फॉर्म में वापसी करना एक खिलाड़ी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो उससे पहले अगर हमें kl Rahul अपनी फॉर्म में वापसी करते हैं, Zimbabwe सीरीज के दौरान वो अपना बेहतर परफॉर्मेंस देते हैं, तो कहीं ना कहीं आने वाले एशिया कप में kl Rahul को सहायता यानी कि मदद इससे मिल सकती है। वहीं Shikhar Dhawan को लेकर हर कोई कह रहा है कि क्यों उनको रिप्लेसमेंट किया गया है, तो कहीं ना कहीं अगर Shikhar Dhawan के, अ, हिसाब से अगर देखा जाए तो हमने देखा था जब इंग्लैंड के खिलाफ ओडीआई मैच चला था, वहां पर Shikhar Dhawan को कप्तान, एज अ कप्तान के तौर पर बड़ी जिम्मेदारी सौंपी गई थी, जिसको Shikhar Dhawan ने बखूबी रूप से भुनाया भी था। वहां पर आप सभी जानते हैं कि Shikhar Dhawan के ऊपर जो जिम्मेदारी थी, किस तरीके से पूरी टीम को Shikhar Dhawan ने बैलेंस किया था और अपने परफॉर्मेंस को भी वहां पर बहुत बेहतरीन तरीके से वो आगे चले थे, क्योंकि उम्मीद ये बन जाती है फैंस की नज़र में कि एक सीनियर है और काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस पर्सन भी हैं, तो ऐसे में जिस तरीके से अब Shikhar Dhawan के ऊपर उप कप्तानी की जो जिम्मेदारी सौंपी गई है, वो वहां पर कैसे जिम्मेदारी निभा पाते हैं और जो उनके फैंस में काफ़ी ज़्यादा आक्रोश है, क्या आपको लगता है कि Shikhar Dhawan को एज अ कप्तान हमें Zimbabwe सीरीज के दौरान देखना चाहिए था या kl Rahul को उप, उप कप्तान बनाया जाना चाहिए था? आपकी क्या राय है, कमेंट करके अपनी राय ज़रूर दें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि हर एक खबर इसी तरीके से आप तक तुरंत पहुंचे।